ओके, सो आज मॉर्निंग में मैं अपना मेल चेक कर रहा था, उसमें से मुझे एक ऐसा मेल मिला जिसको देखने के बाद मुझे लगा कि इस बंदे को बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड है ये बंदा। और डिप्रेस्ड इसलिए है क्योंकि इसकी शादी होने वाली है। अब आप पूछोगे मुझसे कि भाई शादी होने से डिप्रेस्ड हो जाते हैं क्या? नहीं, ऐसा नहीं है, क्योंकि देखो प्रॉब्लम कहाँ पर स्टार्ट होती है पता है? शादी ये अपनी मर्जी से नहीं कर रहे हैं, इनको करना था Brahmacharya का पालन। इनके जो पेरेंट्स हैं वो फोर्स कर रहे हैं कि ये तो Brahmacharya का जो पालन कर रहा है मत कर, शादी कर ले, अपनी ज़िंदगी जी। और इन्होंने साफ साफ लिखा है मुझे कि this will be my last day on Brahmacharya which is today. इनकी ये आखिरी दिन होने वाली है Brahmacharya की, इसके बाद से ये कभी भी Brahmacharya का पालन नहीं करेंगे। और ये क्यों हुआ, ये इतने ज़्यादा निराश क्यों हुए? इन्होंने अभी अभी स्टार्ट किया था Brahmacharya का पालन करना। और इनफैक्ट एक बात बताऊं, हम में से सारे लोग कभी ना कभी इसी स्टेज से गुजरने वाले हैं जब हमारी भी कभी ना कभी शादी होगी, पाँच साल बाद, किसी के दस साल बाद, किसी के पंद्रह साल बाद, ऐसा होगा ही होगा। तो उस पोजीशन में हम क्या करें? क्योंकि उस टाइम पर आपके पेरेंट्स आपके ऊपर सवाल करेंगे कि भाई तू ये क्या कर रहा है, बेटे तू ये क्या कर रहा है। क्योंकि उस टाइम पर आपके पड़ोसी भी आकर आपसे पूछेंगे या पूछेंगे शादी कब कर रहे हो, शादी कब कर रहे हो। आपके दोस्त ताना मारेंगे, अरे यार तू अभी भी सिंगल है, हाँ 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 हाँ। बताओ, अब इस स्टेज पर आकर आपको एक बड़ा डिसीजन लेना होगा लाइफ का। कुछ लोग कहते हैं कि शादी हो जाने के बाद इम्पॉसिबल है Brahmacharya पालन करना, और एग्जैक्टली इनकी भी वही माइंडसेट है। और ये कहते हैं कि इनका ये आखिरी दिन होने वाला है Brahmacharya का। तो आज की इस वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा परेशान है और ये साफ साफ कहते हैं कि भाई मेरी मदद कर दो, मुझे मन कर रहा है मैं जंगल में चला जाऊं। और ये बिल्कुल भी फनी बात नहीं है दोस्त, हंसना मत इसके ऊपर, और ना ही इसके बारे में ऐसा सोचना कि ये एग्जैगरेशन हो रही है कोई। ये हो सकता है आपके साथ भी हो, जब आपको मन करे कि अपने माँ बाप को छोड़कर कहीं दूर चला जाऊं, ऐसा होता है। ये प्रैक्टिकल लेवल पर अगर बात करो ना, क्योंकि आपको कुछ और करना है, आपके माँ बाप कुछ और करवाना चाहते हैं आपसे, और ऐसा बहुत होता है। और ऐसे बहुत सारे केसेस हो रहे हैं जहां पर लड़का कुछ और करना चाहता है और उसके माँ बाप कुछ और करवाना चाहते हैं उससे, उसको शादी नहीं करनी। आप क्या सोचते हो ये सिर्फ लड़की की प्रॉब्लम है? लड़के की भी प्रॉब्लम है। तो देखो होता क्या है, सबसे पहली बात तो ये है दोस्त कि अगर आप ऐसा सोच रहे हो ना कि Brahmacharya पालन करूंगा मैं और सब कुछ आपके हिसाब से होगा, तो ये एक मिसकंसेप्शन है। सबसे पहली बात तो देखो, आपके आसपास के लोग भी बहुत कुछ डिसाइड करते हैं, सब कुछ आपके हाथ में नहीं है। इनफैक्ट अगर Brahmacharya पालन कर लो तो भी, लेकिन जो आपके हाथ में है उसके बारे में बात करते हैं। सबसे पहली बात तो दोस्त, अगर आपकी शादी हो भी गई लेट से, तो आप Brahmacharya का पालन कर सकते हो इन द फॉर्म ऑफ गृहस्थ Brahmacharya, जहां पर आप अपने डेली रूटीन और डेली मैरिड लाइफ को एंजॉय भी करोगे और Brahmacharya का पालन भी करोगे। थोड़ा सा कंट्रोडिक्शन हो गया, दो तरफा बातें कर दी मैंने कि भाई मज़े भी लेंगे मैरिज के और इधर Brahmacharya पालन भी करेंगे। तो मैं आपसे एक ही बात पूछता हूँ यार, क्या घपा घप करना सिर्फ मज़ा है मैरिज का? मैरिज में सिर्फ यही है क्या? दो लोग आपस में जुड़ रहे हैं, चाबी खो रही है कमरे की, अंधेरा छा रहा है, सूर्य उदय हो रहा है, भाई कर लिया, यही है? यही है क्या मैरिज का मतलब? बस इतना तक रखते हो क्या आप? सबसे बड़ी बात तो यह है दोस्त कि अगर आप Brahmacharya का पालन करना चाहते हो ना शादी के बाद भी, तो आपका जो पार्टनर है ना उसको पहले ये समझाओ कि ये एग्जैक्टली आप क्या कर रहे हो, क्योंकि उसको क्लियर नहीं हुआ है। जहां तक मुझे लगता है आपकी अरेंज मैरिज होने वाली है, which is more और लेस सर्टन। आपको करना क्या है देखो मैं बता देता हूं, आपको समझाना होगा उसको, शादी होने से पहले आपको बताना होगा कि ऐसा ऐसा मामला है, ठीक है। पहले उसको समझाओ, फिर अपने फैमिली को भी समझाओ साथ में कि ऐसा ऐसा बात है, क्योंकि अगर आप नहीं समझाओगे ना वो आपको कॉन्स्टेंटली फोर्स करेंगे, एक एक दिन बाद बाद आपसे कहेंगे आकर कि बेटे हमें दादा बनना है, बेटे हमें दादी बनना है, नाना बनना है, नानी बनना है। आपके ऊपर हर दिन उंगली उठाई जाएगी यार, मजाक समझ रहे हो इसको? आपका अगर कोई भाई है, बड़ा भाई है, वो भी आपके ऊपर ताना कसेगा कि क्या हो रहा है, हाँ क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत है, क्या दिक्कत है, ऐसा होगा। तो एक बात बता रहा हूं आपको, ध्यान से समझिए, आपको पहले ही स्टेप लेना पड़ेगा। शादी के बाद जाकर उसको बताओगे कि मैं Brahmacharya हूं, Brahmacharya पालन करता हूं, मैं फंस गए, आप क्या करोगे? दिक्कत आ जाएगी, बहुत बड़ी दिक्कत आ जाएगी। हो सकता है आपका संसार उजड़ जाए। तो आपको पहले बताना होगा सब कुछ, क्लियर करोगे ना, अगर क्लियर कर देते हो ना तो एक ऐसा स्टेज आएगा जहां पर आप खुद से डिसीजन ले पाओगे, क्योंकि आपने कोई चीज छोड़ी ही नहीं ना, आपने ओपनली बता दिया सब कुछ, ट्रांसपेरेंसी कर दी एक ही बार से। अब देखो होता क्या है, उसके फैमिली और आपकी जो पेरेंट्स हैं, आपके पेरेंट्स जो भी देख रहे हैं, ये सारी चीज़ें सुन रहे हैं जो आप कह रहे हो, उसके बाद उनको एक डिसीजन लेना पड़ेगा। या तो आपके ऊपर ज़बरदस्ती करेंगे जो कि मोर और लेस होगा, और या फिर आपकी बात मान लेंगे, आपको बोलेंगे अभी शादी नहीं करनी होगी। दो चीज़ें हैं, ठीक है। तो हम दूसरे वाले को पकड़ के चलते हैं कि वो फोर्स करेंगे आपको कि आपको शादी करनी होगी, जो होने ही वाला है समझ लो तो, ठीक है। अब आप उसमें कुछ कर नहीं सकते अनटिल अनलेस कोई आप बड़ा डिसीजन ना लो, कुछ अच्छे से आप कुछ समझा नहीं देते तो वो नहीं होगा, ठीक है। तो हम दूसरे वाले ऑप्शन को ही पकड़ कर चलते हैं। यहाँ पर क्या होगा देखो, समझो इस चीज़ को, आप क्या कर रहे हो, कंटिन्यूअसली समझाने की कोशिश कर रहे हो लेकिन कुछ नहीं हुआ। अब आपको क्या करना है, जिससे आप शादी करने वाले हो उसके पास जाना है, उसको बताना है कि देखिए ऐसा ऐसा मामला है, अब आप मुझे बताइए कि इस पोजीशन में भी क्या आप मेरे साथ रहेंगे, क्या आप मेरे ऊपर भरोसा रखेंगे, क्या आपको ऐसा तो नहीं लगेगा कि मेरा चक्कर किसी और से चल रहा है बोलकर मैं आपके साथ कोई भी संबंध नहीं बना रहा।
ये सारी चीज़ें क्लियर करोगे ना, बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। अगर नहीं क्लियर करते दोस्त, प्रॉब्लम होगी, बहुत बड़ी प्रॉब्लम होगी। Same goes to that girl, उसको भी पूछना होगा आपसे कि आपकी स्थिति क्या है, आपको क्या खाना चाहिए। आप अगर नहीं बताते कि आप उठते कब हो, सोते कब हो, तो बहुत दिक्कत आएगी। अब मैं आपको एग्जैक्टली बताता हूँ करना क्या है। अगर आपके ऊपर एक प्रेशर आ रहा है कि हमें दादा बना, हमें दादा बनना है, दादा बनना है, एक्सपेक्टेशन पूरी करनी है ना लोगों की, उनको आपसे उम्मीदें है कि हमें चेहरा देखना है अपने पोते का मरने से पहले, ठीक है, भले आप घपाघप करो, हमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन हमें देखना है यार मरने से पहले, हमें सब कुछ देखना है भाई, बहू देखना है हमें, आपकी वाइफ को देखना है हमें। बताओ यार <laughs> क्या लॉजिक है? मतलब किसी से संबंध आप बना रहे हो या किसी से शादी कर रहे हो या आपके पेरेंट्स को देखना है, बस उनका वही मोटिव है, मुझे दादा बनना है, मुझे दादा बनना है। तो देखो सॉल्यूशन देता हूँ, प्रैक्टिकल सॉल्यूशन देता हूँ यहाँ पर। सिंपल से एक बात बोल दो कि ऐसा ऐसा बात है, मुझे Brahmacharya का पालन करना है, हम बाद में जाकर कभी फैमिली प्लानिंग करेंगे। और फैमिली प्लानिंग में भी देखो एक चीज़ है, अगर आप खुद को रोक कर रखते हो, संयम से रखते हो, खुद को डिसिप्लिन से रखते हो, और शादी के बाद भी अगर आप कोई संबंध नहीं बनाते और अपनी बीज को और ज़्यादा फर्टाइल होने का मौका देते हो, क्योंकि आप अगर खुद को रोकते हो, संयम से रखते हो और टाइम आने पर अच्छे विचार अपना लेने के बाद थ्रू Brahmacharya उसके बाद जाकर आप संबंध बनाते हो, तो आपका जो बेटा होगा ना या आपकी जो बेटी होगी ना, वो बहुत ज़्यादा तेज़ होगी, बहुत अच्छे संस्कार आएंगे, क्वालिटी आएगी। क्यों? क्योंकि आपने Brahmacharya पालन किया और आपने खुद को डिटॉक्सीफाई किया। स्पिरिचुअल लेवल पर बोलो, बॉडी के लेवल पर बोलो, माइंड के लेवल पर बोलो, तो आपका जो बेटा या बेटी होगा वो भी उतना ही अच्छा होगा, क्योंकि आपने टाइम दिया खुद को। अगर आपने शादी कर ली तो इसका मतलब ये नहीं है कि भाई तुरंत से जाएंगे, भाई कर लेंगे, एकदम तोड़ देंगे सब कुछ। नहीं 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 नहीं, बहुत कुछ है अभी। और अगर आप ऐसा सोचते हो कि शादी सिर्फ वही है तो गलत है दोस्त। अगर आप अपने वाइफ को, आपकी खुद की पत्नी को भगवान की नज़र से देखोगे ना, तो आपको कभी भी काम वासना छू भी नहीं पाएगी। और एक बात, कभी भी ना अगर एक बिस्तर में सो रहे हो दोनों, तो ये चीज़ बंद करो, बंद करो आज से, क्योंकि अगर सामने हो दोनों तो हो सकता है आपको ना आए काम वासना, लेकिन उसको तो आए, फिर क्या करोगे? समझाने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा। तो देखो अगर काम वासना आ भी जाती है तो आप उनको समझाओ, सामने से वो भी आपको समझाएंगी। ऐसा करते करते एक म्यूचुअल कोऑपरेशन बनेगा जो आपको बहुत हेल्प करेगा। लेकिन एक बात याद रखो, लोग कहते हैं कि हमें निशानी चाहिए कि हमारा एक वंशज आना चाहिए ना बेहतरीन, तो हमें एक सक्सेसर चाहिए अपना। इस तरह की मेंटालिटी होती है ना कि हमारा बेटा ही नहीं हुआ, बेटी ही नहीं हुई, तो भाई मज़ा क्या, हमारा कोई सक्सेसर नहीं हुआ, हमारी प्यार की निशानी नहीं हुई, हम क्या करेंगे? तो भाई ज़रूरी है क्या प्यार की निशानी होने के लिए बेटा बेटी ही हो? ज़रूरी है क्या आपका सक्सेसर या आपका नाम होने के लिए आपको बच्चे पैदा करने हो? ज़रूरी है क्या?
आप खुद से भी अपना नाम कर सकते हो, खुद से भी नाम कर सकते हो, और ऐसा नाम कर सकते हो कि अगर आप सिंगल भी हो, अखंड Brahmacharya का पालन करके भी आपका इतना नाम होगा जितना आपका कभी गृहस्थ Brahmacharya करके ना हो, उससे भी ज्यादा और बहुत ज्यादा, इतना ज्यादा कि आप सपने में भी नहीं सोच पाओगे। तो चूज कर लो दोस्त, आपको किधर जाना है। और अगर कोई प्रॉब्लम है दोस्त, इसके बाद भी अगर लग रहा है कि कोई कंफ्यूजन है, और देखो डिप्रेस होने वाली कोई भी बात नहीं है, कभी भी ये मत सोचना कि यार मेरे पास कोई ऑप्शन ही नहीं है। बहुत ऑप्शन है, बहुत ऑप्शन है। आपकी जैसे कितने लोग आए, कितने लोग गए, कितने लोग इस तरह की कंफ्यूजन में थे और उन्हें खुद को निकाला थ्रू गाइडेंस और थ्रू ऑब्जर्वेशन, ठीक है। और कोई प्रॉब्लम हो इसके बाद स्ट्रेट अवे चले जाओ इंस्टाग्राम पर, the Illuminati show नाम से है, ठीक है। वहाँ पर मेरा अकाउंट खुद का ही है, वो चिंता करने वाली कोई बात नहीं है, एक ही अकाउंट मिलेगा आपको, तो वहाँ पर जाकर आप मैसेज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और वहाँ पर हो सकता है मैं रिप्लाई ना दूँ, क्योंकि अगर एक को रिप्लाई दूंगा तो बाकी लोगों के लिए वो अनफेयर हो जाएगा, क्योंकि मैं सबको रिप्लाई तो नहीं दे पाऊंगा। तो प्रॉब्लम वहीं पर है कि मैं पढ़ लेता हूँ, मैसेज पढ़ लेता हूँ, आप क्वेश्चन करिएगा, आपको उसका जवाब मिलेगा, ठीक है, थ्रू वीडियोस। और इसके साथ साथ ये भी बता दूं कि देखो 10 रेजोल्यूशंस नए साल के लिए एक वीडियो है इसी चैनल पर, डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा इसका लिंक भी, ठीक है, तो जाकर देखिए, इसी चैनल पर है 2021 के 10 ऐसे संकल्प जो आप लोगे जिससे कि आपकी ज़िंदगी बदलेगी और भी ज़्यादा बेटर हो जाएगी। और 10 में से आप कौन सा रेजोल्यूशन चूज करोगे वो भी जाकर कमेंट में बता देना। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उसका लिंक मिल जाएगा, फटाफट से जाकर देखो, बहुत बढ़िया वीडियो है वो, ठीक है। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।